प्रदेश में राज्यसभा चुनाव की सरगर्मियों के बीच उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट ने कहा कि चुनावी गणित को समझने वाले लोग जानते हैं बहुमत किसके पास है। bjp ने सिर्फ निर्विरोध चुनाव रोकने के लिए एक और उम्मीदवार खड़ा किया है। ऐसा हमने भी किया था एक बार निर्दलीय को समर्थन देकर। पायलट ने कहा कि इस तरह भ्रम फैलाकर राजनीति करने से कुछ भी हासिल नहीं होगा। congress के पास पर्याप्त संख्या बल है और दोनों उम्मीदवार विजयी होंगे। पी सी सी में मीडिया से बातचीत करते हुए पायलट ने कहा कि एक करोड़ तीस लाख लोगों को लॉकडाउन में पी सी सी, जिला congress कमेटी और ब्लॉक कमेटियों की ओर से फूड पैकेट और राशन सामग्री वितरित की गई है। उन्होंने कहा कि इस आर्थिक संकट के समय में नरेगा योजना लोगों के लिए संजीवनी बनी और राजस्थान इसमें अव्वल रहा। Bhilwara जिले में एस डी एम के ड्राइवर पर खनन माफियाओं के ट्रैक्टर चढ़ाने से हुई मौत पर पायलट ने कहा कि ऐसी घटनाएं दुखद हैं, ऐसी घटनाओं से समाज में गलत संदेश जाता है। विपक्ष का कार्य आरोप लगाना है।
अभी लॉकडाउन समाप्त होने की ओर है और राजस्थान सहित कई राज्यों ने, शहरों ने लॉकडाउन को खोला है और बाज़ारों में, होटलों में, रेस्टोरेंट में छूट दी गई है। आ, लेकिन मैं मानता हूं कि आने वाला समय जिम्मेदारी का समय है लोगों के लिए। अब तक सरकारें और अधिकारी प्रोटोकॉल इशू करते थे और नए नए मापदंड तय किए गए थे। अब जब छूट हो रही है, संक्रमण बढ़ रहा है, इसलिए अब दायित्व जनता का है, नागरिकों का है कि जो सोशल डिस्टेंसिंग है, जो सेफ्टी के प्रिकॉशंस हैं, वो हम लोग लें। इसलिए जो जो पब्लिक स्पेसेस खुल रहे हैं, खुलने का मतलब ये नहीं है कि हम सब लोग इसको छूट मानें, क्योंकि संक्रमण फैल रहा है, इलाज वैक्सीन मिली नहीं है, इसलिए देशवासियों को, प्रदेशवासियों को बहुत एहतियात बरतनी पड़ेगी। आने वाले चंद हफ्तों में हम लोगों को अगर मुकाबला करना है तो संक्रमण के फैलाव को रोकना पड़ेगा। उसका सिर्फ एक ही तरीका है कि प्रिकॉशन लें, दूरी मेंटेन करें और जो मास्क और सैनिटाइजेशन की बात है उसको लगातार करते रहें।